साहस सरोकार पेशिय की गई है स्ट्रीजर्यम कोट में आतिक और अश्रफ की आज पेशी की गई है कोट में पुलिस को दी 14 दिनके रिमांड भड़ी खबर प्रियागरास से सामने या री जाहां उमेशपाल हत्यकान में माफ्या आतिक कि आज कोट में पेशी थी सीजम कोट में आतिक और अश्रफ की पेशी कोट ने पुलिस को 14 दिन के रिमांड दी है बड़ी खबर प्यागरास से सामने आ रही है जहां पर आज अतिक एहमद और उसके भाई अश्रफ की सीजम कोट में पेशी थी उमेश पाल हत्याकान को लेकर जादा जानकारी के लिए इस खबर पे हमारे साथ समधाता पवन पटेल जुड़ेंगे पवन क्या कुछ अतिक जानकारी सामने आ रहे हैं वहीं कोट ने देखे 14 दन का रिमांड दे दिया है जी बिल्कुल अनंदनी बीते कल देर शाम को जब अतिक एहमद को गुजरात के सावरमती जेल से प्रियागराज के नैनी सेंटरल जेल लाया गया तब से ही तमाम तरह की जो बाते हैं वो लोगों के जेहन में थे कि आकिर किस तरीके से पुलिस अतिक एहमद और अश्रफ को कोट पेश करेगी आज जब कड़ी सुरच्छा के बीच अतिक और अश्रफ को कोट ले जाया गया तो सीजम कोट में अतिक और अश्रफ को 14 दिन की नियाएक हिरासत में रखने के लिए पुलिस को कस्टडी रिमान जो है उसकी मंजूर कर ली गई हाला कि अतिक के पक्ष द्वारा यहाँ पर दलिल दी गई थी कि क्योंकि बीते कल देर शाम से अतिक एहमद के तवियत खराब होने की बाते वो सामने आई थी लेकिन आज जब नैनी सेंटरल जेयल में तो चिकित पालिसमा दीन है और उमेश पाल हत्याकान को लेकर पुलिस की तमाम टीमें आरोपियों की तलास में जुटी हैं अगर बीते कल की बात की जाए तो एडी की टीम दारा जबतीक के करीबियों के घर पर चापे मारी की गई है तो वहां से कई एहम दस्तावेद पुलिस के हाथ लगे हैं और प्रवर्तन दल के हाथ लगे हैं क्योंकि वहां पर एडी की टीम को एक लाल कलर की डैरी मिली है और उसमें करीब दोसों ऐसे नाम के लिश्ट हैं जो इस अतीक एहमत के करीबी और गुर्गे बताए गए हैं और इन जो दोसों लोगों की लिश्ट है इसमें करीब जो दोसों से जादा जो सवालों के लिश्ट है जो सवालों के लंबी सूची है उससे किस तरीके से अतीक और असरफ से पूस्ताज की जाएगी यह सबसे बड़ा महत्मूर होगा क्योंकि इस पूरे ढटा में अभी तक अब जो इस पूरे ढटा की मुक्यारोपी बना जरफ लिचाए जाएगी लिवागा होगा कि Christina तौरिस अलग ऑन पर नलग से जाज़ पर्ताल और पूस्ताज कर चके तो निश्ची त्रोप से ये बहुत बड़ा फैसला हो और बड़ी ख़बर कही जाएगी क्योंकि 45 दिन बाद आज जब उमेश पाल, हत्याकान, मामले मर, पुलिस अतीक और अश्रप को रिमान पर ले रही है तो प्रियाग राज के पुलिस राइन ले जाएगा और जहाँ प पुस्ताज होगी और इंके पुरे पुस्ताज की जो वीडियो रिकारडिंग की जाएगी ताकि अतीक और अश्रप की बातों को मिलाय जा तो निश्ची त्रूप से अतीक और अश्रप के बाद ओमेश पाल, हत्याकान की जो परते हैं वो कहीं ने कहीं खुलेंगी तो आज का जो फैसला है राज की जो तस्वीरे हैं निश्ची तुरूप से उमेश्पाल हत्या कान को लेकर कहीं ने कहीं एक महत्पूर बात है जी नंदिनी जी पवन देखे आतिक अहमद नहीं वहीं अपनी सफाई पेश करते हुए का कि मैं तो जेल में था मैंने तो कोई हत्या नही में फोर्ट नहीं को आज इवन करावास की सजा सुनाई थी तो सबसे बड़ा महत्मूर था क्योंकि आतिक के उपर पहली बार कौट ने सजा सुनाई थी अब जब दुबार अतिक कहमत को यहां लाय गया तो अतिक Г मस्त को जो वहां विए वो दरसाती है और इतने बड़े सामराज के पीछे पुलिस की तमान टीमें लगी है और सबसे महत्पूर्ण यह है कि उमेशपाल हत्याकान में जितने मुख्या रोपी है वो अभी तक पुलिस की पकड़ से दूर है अगर इसमें चुकी सबसे बड़ी बात ये भी जोड़ना जरूरी है कि अतिक एहमत की पत्नी साइस्ता परवीन जो अब लेडी डॉन के अमराज चला रही है अभी तक पुलिस साइस्ता परवीन का भी तलाश नहीं कर पाई है और इस पुरे घटा करम में अतिक की पत्नी साइस्ता को पचास अजार रुपए का इनामी घोसित किया गया है जबकि अगर पुरे घटा के आरोपियों की बात की जितने चेहरे सामने आयते उनके उपर भी पुलिस द्वारा पांच राक रुपए का इनाम घोसित किया गया है तो अब किस तरीके से पुलिस अतिक और असर्फ से पुस्ताज करेगी यह सबसे बड़ा महत्तूर होगा लेकिन इसमें यह भी जोड़ा जाएगी कि कल जिस तरीके से एड़ी की ट चेहरे हैं वो कौन है और कितने बड़े चेहरे हैं लेकिन कयास यह भी लगाया जा रहा है कि 14 दिन की नाएक हिराशत में रहने के बाद उन तमाम बड़े चेहरे के नाम भी सामने आएंगे जो सबसे ज़्यादा चौकाने वाले होंगे और निश्चित रोप से पुलिस अत प्रदेशों में आरोपियों की तलास में जुटी हुई है तो अतिक और अश्रप से पुस्ताच निश्चित रोप से सबस्यादा महत्तौन साबित होगा जी नंदिनी प्रदेशाएंगे नियाक रिमान पर रखा गया है पुल्स कोट नियुट ने दिया है तो क्या लगता है कि अतिक एहमत को फिर से साब अबती चिल वापस लाए जाएगा या प्रियागराज में ही रखा जाएगा देखें नाइक फिरास्त के बाद पुलिस अतिक आप्वाद को पुलिस राइन की और अतिक और असरफ को मिलाया जाएगा ताकि पुलिस को इस बयान को मिलाने में आसान रहे कि अतिक और अश्रप ने किस तरीके से जेल के अंदर रहकर उमेव पाल की हत्या करने का सड़यनत ररचा था और पुलिस इनी बातों के लेकर आती और अश्रप को लगातार यहां पर पुस्ताज करेगी और यह बात मारी की गई तो एडी के टीम को एक लाल रंग की डायरी मिली है और उस डायरी में करीब 200 ऐसे नाम है जो अतीक के सबस्यादा करीबी या मददगार या उसको आर्थिक रूप से मदद करते थे तो निश्चित रूप से उमेशपाल हत्याकांड मामले में ये डायरी मिलना और अतीक और अश्रब को कस्टेडी डिमान मिलना कहीं ने कहीं ये सबस्यादा महत्पूर माना जा रहा है देखिए यहां ये भी जोड़ना जरूरी है एक मैं तस्वीर आपको दिखाऊंगा ये तस्वीर है नैनी सेंटल जेल की और इस सेंटल जेल के अंदर अतीक एहमत को ल रुपए की रंगदारी मांगने का आरोफ है अब ये अपराद की सेड़ी को दिखाता है कि एक चाहर दिवारी के अंदर बाप, बेटा और भाई बंद हैं लेकिन एक दूसरे को देख नहीं सकते एक दूसरे से मिल नहीं सकते वो इसलिए भी जरूरी है कि कल जब देर शाम को अतीक एमद को यहां पर लाया गया था तो अतीक एमद ने अपने बेटे अली से मिलने की इच्छा जाहिर की थी, हलांकि सुरच्चा के मद्दय नजार तमाम अपरादी घटाओं को देखते हुए जेल प्रशासन द्वारा अतीक एमद को अली से मिलने के लिए रोग दि ट्रोपी टीम को बुलाया गया था, उसका मेडिकल चेक अप कराया गया है, तब कहीं जाकर कड़ी सुरच्चा के बीच अतीक एमद को को पेश किया गया है, जी नंदिनी जी पावन, जुस तरीके से आज देखें कोड में पेशी हुई थी अतीक और अश्रफ की बताया जारा कि कोड परिसर में वकीलों से और पुलिस सिध्धक का मुक्की हुई है, क्या कुछ हंगामा हुआ है वहाँ पर? जी बिल्कुल, देखें ये प्रियाग राज का और कह लीजिया तो पूरे उत्तर प्रदेश का इस समय का सबसे बहुत चर्चित मामला है, सबसे बहुत चर्चित हत्याकांड है, क्योंकि हत्याकांड को भी बुलाया नहीं जा सकता, जब बीते 24 फरवरी को अधिवक्ता उम हत्याकांड का मामला है, उस पूरे हत्याकांड का जो मुख्या रोपी है, अतीक और अश्रप, इनके उपर जेल के अंदर रहकर शडियांत रचने का रोप लगाए गया, जब इनको कोट में पेश किया गया, तो ये बहुत चर्चित मामला होने की वज़ा से, वहाँ पर प पुलिस के लिए एक चुनोती पूर्ण भी होगा, कि आखिर न्याय किरासत में रखते हुए अतीक और अश्रप से किस तरीके से पूस्ताच की जाएगी, क्योंकि उमेशपाल हत्याकांड को लेकर पुलिस अभी तक लगातार खाली है, अब किस तरीके से पूस्ताच कोगी और किस तरीके से बाते सामने आएंगी, ये तो देखने वाली बात होगी, जी नंदिनी, पवन देखिए, आज अतीक और अश्रप की कोट में पेशी हुई, लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये उठता है, कि आखिर जो बंबाज गुड़ू मुसलिम था, वो कहां है, असत कहां पर है, जी बिल्कुल दंदनी, ये सबसे बड़ा सवाल है, और यही सवाल लोगों के जेहन में है, कि हत्याकान के बाद, चार पांच ऐसे चेहरे थे, जो साब तोर पर देखे गए थे, उनका CCTV फुटे जाया था, उनकी तस्वीरे सामने आई थी, हाला कि अगर पुलिस की क करवाई में सिर्प और सिफ जितने नाम सामने आये थे, उनके घरों पर पुलिस और प्रियागराज विकासपादी करहनतवारा, उनके घरों पर बुल्डोजर से घर तोड़ने की दोस्ती करन करने की कारवाई देखी गई थी, लेकिन जो एक सबसे बड़ा सवाल है, कि कितने अच्छे तरीके से इन लोगों ने सुनियोजित तरीके से इस भट्या कांट की दोने पूरी कड़ी जोड़ रखी थी, किस तरीके से वहाँ पर दिन दहारे इस पूरे घटना को अंजाम दिया जाता है, और तीन मौत्ते होती हैं, लगातार जो गोलियां और बंद च कैसे नहीं आ है, हाला कि ये बड़ा सवाल है, लोगों के जेहन में बार बार ये सवाल आया, कई तरीके सो लोगों ने ये भी पुलिस पे आरोप लगा है, कि पुलिस कहीं ने कहीं पुरे घटना में Food बार जारा है, पुलिस का खुपियात तन्तर फैल नजार आरहए है, क्योंकि दिन दहाड इस तरह के घटना को अंजाम देना तस्वीरे सामने आना आरोपियों का इतने दिन फरार होना पुलिस की पकड़ में आना एक बड़े सवाल क्यों ले जाता है। हाला कि अब जिस तरीके से पुलिस, अतिक और अश्रप को आज कस्टेडी दिमान पर ले ली हैं, किस तरीके से पूस्ताज करेगी, किस तरीके से आरोपियों के बारे में जानकारी जुटाएगी, किस तरीके से इस हत्याकान का खुला सा होगा, यह देखने वाली बात अब जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका पावन। आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोका